हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है यहाँ पर एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर इनकी रहने वाली है। फिंगर्स काफी थिक हैं जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को। आप देख सकते हैं यहाँ पर बेस फैलेंजेस इनकी फिंगर्स के अच्छी थिकनेस यहाँ पर नजर आ रही है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं फिंगर्स की जो लेंथ है वो ज्यादा नहीं है, मीडियम साइज्ड फिंगर्स हैं, जिस वजह से थोड़ी जल्दबाज पर्सनैलिटी भी रह सकती है। और उसके साथ साथ फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। कुछ इस तरह की रेखाएं लगभग आपको सभी फिंगर्स के ऊपर नजर आ रही होंगी। इस तरह की रेखाएं होना काफी अच्छा माना जाता है और जिनके भी हाथ पर सीधी खड़ी रेखाएं फिंगर्स के सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हों, ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी नेचर के होते हैं, काफी फ्रेंडली नेचर के होते हैं। और आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी फिंगर्स की लेंथ में गुरु फिंगर थोड़ी शॉर्ट है। अगर हम कंपेयर करते हैं इनकी सूर्य फिंगर से, गुरु फिंगर का शॉर्ट होना कहीं ना कहीं फैमिली के सुखों में कमी लाता है और लीडरशिप क्वालिटीज भी थोड़ी सी व्यक्ति की कम हो सकती हैं। लेकिन इनकी शनि फिंगर काफी स्ट्रांग है और बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से यहाँ पर काफी हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी और अपनी इसी हार्ड वर्किंग नेचर की वजह से लाइफ में काफी अच्छी तरक्की या कर पाएंगे। और अगर इनकी सूर्य फिंगर को देखा जाए, सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में है, जो यहाँ पर काफी अच्छे सोशल सर्कल को इंडिकेट करती है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना व्यक्ति को क्रिएटिव भी बनाता है, सोशल सर्कल तो अच्छा रहता ही है, साथ ही साथ थोड़ी सी रिस्क टेकिंग टाइप की पर्सनैलिटी भी रहती है, एडवेंचरस टाइप की पर्सनैलिटी रहती है। और ऐसे व्यक्ति इसी रिस्क टेकिंग पर्सनैलिटी की वजह से कई बार लाइफ में बड़े डिसीजंस लेते वक्त भी रिस्क ले लेते हैं और इवन इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की टेंडेंसी देखी गई है। जिनकी सूर्य फिंगर की लंबाई अच्छी हो, ऐसे व्यक्ति अपनी इन्वेस्टमेंट्स को रिस्क वाली जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज है या कमोडिटी मार्केट, ऐसी जगह है जहां पर इन्वेस्टमेंट करने से मुनाफा होने के साथ साथ लॉस होने के चांसेस भी होते हैं। इस तरह के रिस्क लेने के चांसेस भी ऐसे व्यक्ति की लाइफ में ज्यादा रह सकते हैं। आगे देखते हैं कि मरकरी फिंगर को, मरकरी फिंगर यहां पर थोड़ी शॉर्ट होती हुई, जिस वजह से मरकरी थोड़ा सा कमजोर पड़ रहा है और इस तरह का मरकरी होने की वजह से थोड़ी सी कम्युनिकेशन स्किल्स जो है वीक रहती हैं, शाई नेचर भी रहने के चांसेस रहते हैं। और इनका बर्थ चार्ट मैंने चेक किया तो इन्हें पन्ना ज़रूर पहनना चाहिए। पन्ना पहनने से काफ़ी सारी दिक्कतें दूर होंगी, इनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो हाई होगा और मरकरी को स्ट्रेंथ भी मिल पाएगी। ओवरऑल फिंगर्स थिक होने की वजह से अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इनके भीतर रहने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी लाइंस को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनके सभी माउंट्स काफी अच्छी स्पेस में हैं। जो मरकरी माउंट है वो हल्का सा लो सेट हो रहा है और मरकरी माउंट को जो स्पेस है वो कम मिल पा रही है, जिस वजह से यहाँ पर थोड़ी सी शाई नेचर और रहने के चांसेस और बिजनेस एक्यूमन भी थोड़ा सा कमजोर व्यक्ति का हो सकता है। लेकिन यहाँ पर मरकरी की रेमेडीज और पन्ना पहनने से इन्हें काफी लाभ मिल सकता है। और आप देख सकते हैं बाकी के माउंट्स की स्पेस जो है काफी अच्छी है और गुरु फिंगर को हमने देखा था थोड़ी शॉर्ट है गुरु फिंगर, लेकिन अगर इनके गुरु माउंट को देखा जाए तो सभी कमियों को दूर कर रहे हैं गुरु माउंट। और उभरा हुआ गुरु माउंट होने की वजह से व्यक्ति काफी रिलीजियस होता है और इस तरह का गुरु माउंट होने की वजह से व्यक्ति को फैमिली का सुख भी मिल पाता है। और आप देख सकते हैं इस माउंट का जो ट्राई रेडल है, जो एक सेंटर पॉइंट होता है, जो यहाँ पर ब्रीक रेखाएँ होती हैं फिंगरप्रिंट वाली, उनसे एक त्रिकोण बनता है। तो आप देख सकते हैं इस माउंट का जो ट्राई रेडल है वो बिल्कुल सेंटर में बनता हुआ, इस माउंट के बिल्कुल सेंटर में होना यानी इस माउंट को और भी ज्यादा बेहतर कर रहा है। तो ओवरऑल गुरु की तरफ से जो भी कमियाँ थी वो यहाँ पर दूर हो रही हैं और काफी अच्छी प्रोग्रेस के साथ साथ फैमिली के सुखों में भी इजाफा होता है जब गुरु माउंट स्ट्रांग हो। और आगे आप देख सकते हैं इनके शनि माउंट को, शनि माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा, लेकिन शनि रेखा यहाँ पर काफी अच्छी है। आप देख सकते हैं, आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा शनि रेखा को। लगभग यहाँ से शुरू होती हुई शनि रेखा और आगे चलकर स्ट्रेंथ गेन करती हुई और ऊपर तक पहुँचते हुए एक या दो बार शनि रेखा कट रही है इनकी, जिसकी वजह से थोड़े अप्स एंड डाउन्स इनको लाइफ में रह सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक रेखा काट कर चल रही है और यहाँ पर थोड़ी सी शनि रेखा वीक पड़ रही है और 36 की एज के बाद फिर से स्ट्रांग होती हुई और यहाँ पर अराउंड 56 की एज के पास फिर से एक गैप आ रहा है शनि रेखा में और आप देख सकते हैं आगे फिर से कंटिन्यू होती हुई। तो इस तरह की ब्रेक्स जब भी शनि रेखा में आती हैं, भाग्य रेखा में आती हैं, तो व्यक्ति को लाइफ में कई बार अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ता है। लेकिन अगर शनि रेखा कंप्लीटली शनि माउंट तक पहुँच जाती है तो यह इंडिकेट करती है कि बेशक लाइफ में कुछ अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, लेकिन फिर भी यह उन्हीं सभी अप्स एंड डाउन्स को पार करते हुए लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पा लेंगे और काफी अच्छा इनकम जो रहेगी इनकी काफ़ी बढ़िया रहती है व्यक्ति की। बीच में कुछ एजेस में चलकर जहां जहां पर थोड़ी बहुत अफ्लिक्शन आती है वहां पर थोड़ी बहुत पैसे संबंधी दिक्कतें आ सकती हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टी प्लस की एज में थोड़ी सी दिक्कत है, लेकिन थर्टी सिक्स की एज के बाद, क्योंकि यहाँ से जो एज शुरू होती है थर्टी सिक्स के अराउंड रहती है और यहाँ से यह लाइन काफी स्ट्रेंथ में है, तो थर्टी सिक्स की एज के बाद काफी अच्छा भाग्योदय होगा और काफी अच्छी इनकम इनकी लाइफ में आनी शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से यह रेखा इंडिकेट करती है कि कुछ अप्स एंड डाउन्स के साथ लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस इनके रहने वाली है। तो चलिए आगे देखते हैं सूर्य माउंट को। तो यहाँ पर सूर्य माउंट बिल्कुल अच्छी स्पेस पा रहे हैं और सूर्य माउंट के ऊपर फिश जैसा एक चिन्ह भी बनता हुआ जो बिल्कुल हार्ट लाइन के ऊपर की तरफ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं इस एरिया में इनके एक फिश जैसा चिन्ह बनता हुआ और इस तरह का चिन्ह जो थोड़ा सा अनकंप्लीट है, लेकिन आगे चलकर यह कंप्लीट भी हो सकता है। इस तरह का चिन्ह हार्ट लाइन के ऊपर बनना इंडिकेट करता है काफी अच्छी रिकॉग्निशन को, सोसाइटी में काफी अच्छी रिकॉग्निशन व्यक्ति की होती है। लेकिन हार्ट लाइन के ऊपर होने की वजह से यह जो रिकॉग्निशन है ओल्ड एज में आती है और यंग एज में इस चिन्ह का व्यक्ति को ज्यादा फायदा नहीं होता। लेकिन फिर भी इस चिन्ह का होना इनके लिए काफी भाग्यशाली रहेगा, काफी अच्छा सर्कल इनका रहेगा सोसाइटी में और जैसे जैसे एज बढ़ती जाएगी वो सर्कल भी इंक्रीज होता जाएगा। ओवरऑल यहाँ पर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है इनके सूर्य माउंट पर, जो एक बहुत अच्छी बात है और यह काफी फेम दिलवा सकता है चिन्ह इन्हें आगे चलकर। आगे देख सकते हैं आप इनके मरकरी माउंट को। मरकरी माउंट के बारे में ऑलरेडी जैसे मैं बता ही चुका हूं, थोड़ा लो सेट होने की वजह से कमजोर है, लेकिन कुछ रेखाएं यहाँ पर खड़ी रेखाएं मौजूद हैं और यहाँ पर भी मरकरी लाइन प्रेजेंट है, जिस वजह से बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रेंथ मिलेगी और बिजनेस करने की काबिलियत इनके भीतर रहेगी। लेकिन यहाँ पर जो मरकरी रेखा है यह कंप्लीट मनी ट्रायंगल नहीं बना पा रही। आप देख सकते हैं तीन रेखाएं चाहिए हमें मनी ट्रायंगल बनने के लिए। सबसे पहले तो नीचे से ऊपर की तरफ चलने वाली यह रेखा जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं, यह यहां तक पहुंच रही है और इस साइड से नीचे की तरफ आने वाली रेखा जिसको हम माइंड लाइन कहते हैं वो भी यहां पर कंप्लीट है। और जो मरकरी लाइन अगर लंबी हो और यह कुछ इस तरह की एक रेखा बने तब चलकर यह एक त्रिकोण बनता है जिसको मनी ट्रायंगल हम कहते हैं। तो यहां पर कमी कहां पर है? मरकरी लाइन में। आप देख सकते हैं मरकरी लाइन यहां पर वीक हो रही है, जो यहां पर इंडिकेट कर रही है कि कहीं ना कहीं आ, कुछ अपनी मिस्टेक्स की वजह से या किसी न किसी तरह के एक्सपेंसेस की वजह से धन का लॉस हो सकता है। तो इन्हें अपना जो पैसा है उसको बहुत ध्यान से इन्वेस्ट करना पड़ेगा और बहुत ध्यान से खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल ना होने की वजह से लाइफ में एक या दो बार उन्हें इस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। और अदरवाइज जो फेट लाइन है यहाँ पर अच्छा प्रॉमिस दे रही है, जिस वजह से कोई ज्यादा नुकसान नहीं होगा, लेकिन फिर भी कुछ दिक्कतों का सामना लाइफ में इनकी रह सकता है। और आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन काफी अच्छा विष्णु चिन्ह बना रही है, जो बहुत ही एक अच्छा चिन्ह माना जाता है। जब भी हार्ट लाइन इस तरह से आगे बढ़ते हुए आगे चलकर बाइफोर्क हो जाए और इस तरह का चिन्ह बन जाए, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं we symbol जिसे हम कहते हैं विष्णु चिन्ह इसको कहा जाता है, जिनकी भी हाथ पर ऐसा चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति काफी प्रोग्रेस करते हैं और भाग्यशाली होते हैं। और यह चिन्ह जिनके हाथ पर होता है उन्हें मैं हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश ना करें लाइफ में, किसी भी रॉन्ग वे से पैसा ना कमाएं, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो लाइफ में उल्टा नुकसान हो सकता है और बेनिफिट होने बंद हो सकते हैं। तो एक अच्छे रास्ते पर चलते हुए फेयर मीन्स से पैसा कमाते रहें तो लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस इन्हें देखने को मिल सकती है। और आप देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है काफी अच्छे कर्व में है और काफी स्ट्रॉन्ग लाइन है, डीप कट लाइन है, एक इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी भी रहेगी और यहाँ पर हार्ट की हेल्थ हेल्थ भी इनकी काफी अच्छी रहने वाली है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर मनी ट्रायंगल के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। यहाँ पर मिस्टिक क्रॉस बन रहा है इनके हाथ में, जो इस जगह पर आपको एक क्रॉस नजर आ रहा होगा। यह क्रॉस का चिन्ह जब भी इन दोनों रेखाओं के बीच में होता है, यह रेखा है जो ऊपर से नीचे की तरफ चलती है माइंड लाइन, और यह रेखा है जिसे हम हार्ट लाइन कहते हैं, इन दोनों के बीच में इस तरह का क्रॉस का चिन्ह जब भी बनता है तो ऐसे व्यक्ति का रुझान जो होता है मिस्टिक साइंसेस की तरफ रहता है, जैसे palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड रीडिंग है, या बहुत सारी ऐसी विद्याएं हैं जिन्हें हम ऑकल्ट साइंसेस कहते हैं। तो ऐसे व्यक्ति का खिंचाव रहेगा, अट्रैक्शन रहेगी और ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस भी काफी अच्छी होती है जिनके यहाँ पर इस तरह का क्रॉस का चिन्ह बनता है। ओवरऑल आगे आप देख सकते हैं इनके इनकी जो माइंड लाइन है थोड़ा सा नीचे की तरफ झुक रही है और एक ब्रांच यहाँ से सीधा चलती है, तो एक तरह से ड्यूल माइंड लाइन यह बन जाती है। तो ऐसे व्यक्ति का माइंड काफी शार्प होता है, लेकिन इस माइंड लाइन की एक ब्रांच का नीचे की तरफ झुकना व्यक्ति को थोड़ा ओवर इमेजिनेटिव भी बनाता है, तो कल्पनाएं ज्यादा करता है ऐसा व्यक्ति, सोच बहुत ज्यादा रहती है। लेकिन अगर किसी तरह की कोई आर्टिस्टिक क्वालिटी है व्यक्ति के अंदर तो उसका यूज करना चाहिए ताकि जो ओवर इमेजिनेशंस हैं उनका सही से इस्तेमाल हो सके और लाइफ में ज्यादा तनाव ना हो। आगे देख सकते हैं आप इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, लाइफ की लाइन यहाँ पर बाहर की तरफ निकलती हुई तो इंडिकेट करती है कि घर से दूर जाकर कहीं आ, काम करने के, बिजनेस के या जॉब के चांसेस बढ़ जाते हैं व्यक्ति के, जब इस तरह से लाइन बाहर की तरफ निकल जाए और अंत में आकर लाइन के कुछ इस तरह का चिन्ह भी बन रहा हो, तो यह जो चिन्ह है इंडिकेट करता है कि व्यक्ति घर से दूर जा सकता है, किसी दूसरी स्टेट में या किसी फॉरेन लैंड पे जाकर भी काम कर सकता है। तो इस तरह के चांसेस भी यहाँ पर रहेंगे इनके केस में, क्योंकि यहाँ पर ट्रैवल की लाइंस भी हैं। चंद्र एरिया के ऊपर इस तरह की लाइंस का होना व्यक्ति को काफी ट्रैवलिंग भी करवाता है और चंद्र माउंट जो है इनका काफी अच्छा नजर आ रहा है। बेशक इनकी जो माइंड लाइन है थोड़ी सी झुकी हुई है, लेकिन चंद्र माउंट का एरिया अच्छा है, जिस वजह से यह एक स्टेबल माइंड का एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज्यादा तनाव नहीं होगा, थोड़ी बहुत इमेजिनेशंस रह सकती हैं।
और जो एज है यहाँ पर 75 प्लस रहेगी। यहाँ तक काफी स्ट्रांग लाइन चल रही है। 75 की एज के बाद थोड़ी बहुत हेल्थ इश्यूज का इन्हें सामना करना पड़ सकता है। और बात की जाए इनके शुक्र माउंट की, शुक्र माउंट के ऊपर तिल का चिन्ह बनना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं रहता। यहाँ पर कुछ ना कुछ दिक्कतें रहती हैं मैरिड लाइफ में जब भी इस माउंट के ऊपर तिल का चिन्ह बने, और कुछ प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, खासतौर पर यूरिनरी सिस्टम के साथ कुछ दिक्कतों का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ सकता है। अदरवाइज शुक्र माउंट उभरा हुआ है, जिस वजह से सुख सुविधाएं व्यक्ति को लाइफ में जरूर मिल जाती हैं। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं शुक्र माउंट के ऊपर कुछ हल्की रेखाएं यह भी वरीज को बढ़ाती हैं और फैमिली की तरफ से व्यक्ति को थोड़ी बहुत वरीज जो है वो लाइफ में लगी रहती हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।